बुड मॉर्य श्टुडेंट्स वेलकॉम तो इंग्लिस क्लास हम लोग इंग्लिस ग्रामर पढ़ रहे हैं जिसके अंतरगत हम लोग उने काईन्ट्स आप संट्स पाड्स आप संट्स पढ़ा हम लोग आज से नाउं युद यूंग को रहेंगे चलिए सिद्धा हम लोग पाड़ पर आते हैं नाउन, दनाउन, एंड काइन्स, जब लुखी तो वाक्वों को ध्यान पूर्वक पढ़िए, राम इज वाकिंग, ही लिप्स इन मेरट, ही है जपन, उपर रुट वाक्वों में राम, मेरट, और पन, जब दिक्रम साह, ये वेक्ती का नाम, अस्थान का नाम बश्तु का अर्थाते क्रम साह बेक्त स्थान था बश्तु का बूट कराते हैं कि तो परिवाशा नाउन की हो चुकी कि नाउन is the name of a person, place or thing किसी वेक्ती अस्थान या वस्थ के नाउन को शंग्या कहते है यह नाउन is a naming word तो पुल मिला करके जिससे हम कोई नाम दे सकें उसी को हम क्या कहते हैं शंग्या किसी वेक्ति या स्थान या वस्त के नाम को शंग्या कहते हैं का इंन्स आप्म सेंगया के भेदु शेंगया नाउन के पांच भेद होते हैं क्राफर नाउन क्वेंडीन मैटेरियल नाउन लावस्टेक्ट नाउन ब्रपर नौह बेक्ति वाचक संग्या सब्सक्रापननाय नुद्ड़ा आर दे नेम साफ पर्टिकुलर पर्सम्स और प्लेसेज अर्था जिसे सहर कह दिया जिला कह दिया तो यह तो पूरे का हो गया लेकिन बारा नशी मेरट आगरा अर्था ते एक विशेश नाम है शहर तो है लेकिन यह विशेश नाम तो इसलिए तो प्रापर प्रापर नाउंस और नेम साफ पर्टिकुलर पर्सम्स प्लेसे निम्लखी तो जारणों को ध्यान पूर पढ़िए मोहन इसे गुड़ गवाए डेले इसे बिग सिटी इंडिया इस माई कंट्री इन वाक्यों में मोहन एक विशेश लड़के का नाम है वार माने तो लड़के लड़के कहने से मतलब कोई सभी का अबोद होता है लेकिन यह मोहन कहने मतलब किसी एक विशेश लड़की का नाम है देल ही महने किसी एक विशेश सहर या स्थान का नाम है ता था इंडिया एक विशेश देश का नाम है ता यह प्रापर नाउं है ता प्राप जिन संग्या या नाउन सब्दों से किसी एक ही जात के प्रतेग भेकते अस्थान है बस्त का होद हो अर्था उसका सामान लुप से प्रवग हुआ हो से कामन नाउन या जाति वाचक संग्या कहते है। कामन नाउन is the name given to any person, place, or thing in common. It does not point out particular person, place, or thing. जिम्रिके तु जानुक देखे। The boy is going to school. He has a book. इसमें boy, इन उद्रणों में boy, school, वो अभुक. संग्या सब्दों का प्रयोग शामान निवेट्टी अस्थान वह अबस्तु के लिए किया गया है। यह कामन नाउन है। बाए माने कई बच्चे में से कोई विच्चा हो सकते हैं लगके। इस्कूल कोई भी स्कूल, बुक कोई भी किताब। इस पूरि किताब करने कोई तो सब के बारे में बता रहा है। स्कूल मनें वह चाहे किसी एक जिले के हों, चाहे किसी देश के हों। सब इसकूल का मत्तब कहने से सभी स्कूल का बोद होता है। बाए मैंने सभी लड़कों का। कलेक्टिम नाउन संवूँ बाचक संग्या सब्सक्रावाइब हैं क्लेक्टिम नाउन सब्सक्राइब संझ ये सब्सक्राइब करें य PREV Sangry और इविए कि बास değiş्रक में attachments और दो का बोद हो अब जिसे यहां दिये गया उदान आवर आर्मी फट बेवली यहां आर्मी का मत्दब है शेना कि रीड्स इन क्लास क्लास से समू का बोद होता है पूरी कच्छा का आता यह सब कलेक्टिव नाउन यह समू वाचक कहते हैं किसी गुरुप का इस्पिसल क्लास का मतलब होता बच्चों का समू आर्मी मतलब सेनानियों का समू मैटेरियल नाउन धात्व या पदार्थ वाचक संग्या जिन संग्या सब्दों से किसी धात्व थोवा पदार्थ का बूद होता है अर्था जो धात्व या पदार्थ किसी अन्य चीज का निर्माण में सहायक है उन्हें मैटेरियल नाउन या धात्व या पदार्थ वाच में अगर बोट नाम होता है तो वह जो है मैटिरियल नाउन कहलाता है कि दर रिग इज मेड आप गोल्ड कि आईरन इजा यूश्फूल मेटल अब यहां देखिए इन वाक्यों में गोल्ड तथा आईरन किसी अन्यवस्थ को बनाने में काम आते हैं आता यह मैटिरियल नाउन है यह पदा आरत हैं जिनसे गहने या भूशान आईरन से बहुत से चीज़ें अस्तर सस्तर बनाये जाते हैं Abstract noun भाव वाचक संज्दी है जो संज्द किसी गुरं भाव न अवस्था का बोच कराते हैं उनी uh abstract आबाव वाचक संज्दी है the nouns that refer to quality and action are और इस्टेट और काल अश्टेक नाउं निम्निकी द्वाकों को ध्यान को लोग पढ़ें अर्थात भाव किसी गुण भाव या वस्था का बोद कराएं वेवेड्या और सकते हैं लेकिन सुष में अस्पर्स कर सकते मैं मैं सुस्थ रौस में नेयージ और भी और यह दूणं ऐसे सब्दद नोग मांदारी बह धुरी यह त्क है वावाचे संज्या है मिसे इस अफ्स्ट्रेट में उनको सिर्फ फील किया जा सकता है देखा या चुआ नहीं जा सकता है आपके वल इतना तक पढ़ें इसके आगे का वाग हम लोग कल पढ़ेंगे जहां कोई दिक्कत हो समझे में ना आए क्योंकि यह रिवीजन हो आपको पहले में पढ़ा चुका हूं ऐसा नहीं है क्यों फर्स टाइब आपको रिवीजन करा रहा हूं तो आप लोग से पहले से परिचित है इसलिए फिर भी इनको अच्छी तरह से लिखें समझें और दो तीन बार जो है वीडियो चला करके पढ़ें थैंक्यू आल देवेस्ट